में भी आप लम्मान के लिए और जो लोग बिना किसी काबलियत के पद पर बैठते हैं वो लंबे समय तक ठीक नहीं पाएंगे एक के पहली बात मेरा श्पस्त मानना है अब लोग तंतर में जीते हैं लोग तंतर में कोई भी बिहार विधान सभह में या परल्लेमेंट में बिना चुनाओं के जाए नहीं सकता है राच्च तन्तर तो है ने हम चुन करके आते हैं है दूसरी बात हम यह कहना चाहेंगे कि ब्यान में दोहरापन जलगता है अब आप पूछेगा कि आज हमने मुख्यमंत्री जी का ब्यान देखा बड़ी बाते कर रहे थे लेकिन मुख्यमंत्री जी से एक सवाल मेरा पूछना है या मेरे बात को वह गलत कर दे कि दोहरापन वाली बात उन्होंने की है कि ने कि उनके बिहार काबिनेट में कितने ऐसे मंत्री हैं जो किसी के पुत्र या रिष्टिदार ना हो एक एक पीड़ी नहीं दूसरी तीसरी पीड़ी के भी लोग जो हैं बिहार में मंत्री हैं लगभग आठ मंत्री ऐसे हैं जिन पर परिवार का जो है आप आप आरूप लगा सकते हैं लेकिन आप बताइए नाम पर देते हैं, अशोक चौधरी जी के पिता क्या थे, वो भी पॉलिटिक्स में रहे, सुनील कुमार, जयंत राज, समराठ चौधरी, लेशी जिंग जी के हजबन जो है समताफ पाटी से ही लगतार रहे, संतो सुमन मांजी जी, नितिन नवीन, सुम अशोटी, आप कहते हैं कुछक कहते हैं कुछप हान, मंत्री जि क्या कहते हैं, परदान मंत्री जी ने तो ये भी बोला था नितिश कुमार जी को क्ये डिने का सवाल फो डीयने का जो घाली जो दिया गया को भी तो प्रधान मति जी ने बोला था दे यूग का मतलब जंता का दमन उतपीरण यह हमने तो नहीं ंदां ले किसको क्या कहते हैं मुख्मंत्री जी अब तो हम कुछ कहना नहीं चाहते लेकिन पूरा ब्यान देखने के बात तो यही समझ ब्यारा की दोहरापन वाली बात लोग तंत रहे ना भाई हमको लालू जी परधान मंत्री बना देंगे या बिहार का मुख मंत्री बना देंगे तो हम बन जाएंगे क्या जब तक हम